हेलो फ्रेंड्स, तो चलिए हमने लास्ट वीडियो में डिसीजन कंट्रोल को समझा था, क्या होते हैं, हमें उनकी ज़रूरत क्यों पड़ती है, और साथ ही साथ हमने इफ़ को सीख लिया था। आज हम सब सीखने वाले हैं if else को। तो देखिए, सबसे पहले मैं इसका आपको सिंटेक्स बता देता हूँ। आपको लिखना है इफ़ और उसके बाद आपको यहाँ पर लिखनी है कंडीशन, कोई भी कंडीशन, और उसके बाद बनाना है इसका करली ब्रेसेस, और उसके बाद आपको इल्स लिखना है और इल्स का भी इस तरह से आपको करली ब्रेसेस लगा देना है। तो क्या होगा, ये कंडीशन चेक की जाएगी। अगर ये कंडीशन ट्रू है तो आपने जो कोड if की बॉडी के अंदर लिखा है, इफ़ की बॉडी के अंदर मतलब इस करली ब्रेसेस के अंदर, वो वाला कोड एग्जीक्यूट होगा। लेकिन अगर ये कंडीशन फॉल्स है तो फिर ये वाला कोड एग्जीक्यूट होगा जो इल्स के अंदर हम लोग लिख रहे हैं, है ना। तो अगर कंडीशन ट्रू है तो फिर ये वाला कोड एग्जीक्यूट होगा, ये वाला कोड एग्जीक्यूट नहीं होगा। लेकिन अगर कंडीशन फॉल्स है तो ये वाला कोड एग्जीक्यूट नहीं होगा और ये वाला कोड एग्जीक्यूट होगा। समझ बात आया? तो मेन कंडीशन आपको लिखना है। और हमारे रियल टाइम सिचुएशन में ऐसा कई बार होता है। जैसे फिर से मैं एटीएम मशीन का एग्जांपल लेता हूँ। आप जाते हो, अगर आपने अपने पिन को गलत किया तो आपका पिन कंडीशन लगा करके इस तरह से चेक किया जाएगा। अगर आपका पिन सही है तो अमाउंट को विथड्रा कर दो, है ना, और अगर आपका पिन गलत था तो एक मैसेज दे दो, है ना, इस तरह से एक मैसेज दे दो आप। इस तरह से हम लोग if else का यूज़ करते हैं। यानी कि if else में क्या होता है कि अगर इफ़ की कंडीशन फॉल्स है तो इल्स वाला कोड चल जाएगा, अगर इफ़ की कंडीशन सही है तो इफ़ की बॉडी वाला कोड एग्जीक्यूट होगा, है ना। और ऐसा हमेशा होता है, अगर कंडीशन सही है तो मुझे कुछ करना है, नहीं तो कुछ कर देना है, ऐसा हर बार होता है। जैसे आ, अगर मैंने ये लास्ट एग्जांपल में हमने आपको समझाया था, ओके। अच्छा, इफ़ के बारे में आप थोड़ा सा और समझिए। अगर आपको मल्टीपल स्टेटमेंट इस तरह से लिखना है इफ़ के अंदर, तब आप इस तरह से करली ब्रेसेस लगाइए। अगर आपको सिर्फ और सिर्फ एक ही स्टेटमेंट लिखना है तो आप करली ब्रेसेस ना भी लगाएं तो भी ये माना जाएगा कि ये वाला स्टेटमेंट if की पार्ट का है, इफ़ की बॉडी के अंदर है। लेकिन अगर आपको एक से ज़्यादा स्टेटमेंट लिखने हैं इस तरह से, तब आपको करली ब्रेसेस लगाना मस्ट है, है ना। अगर आपने यहाँ पर लेट से एक और प्रिंटफ लगा दिया, ऐसे लिख दिया ए इज ग्रेटर ऐसे, तो ये वाला जो कोड है, ये वाला जो कोड है, ये वाला कोड इसके बाहर माना जाएगा, ये इफ़ का नहीं माना जाएगा, ये सिंपल बाहर माना जाएगा इस तरह से। तो ये वाला कोड तो कंडीशन में नहीं है तो ये हर बार एग्जीक्यूट होगा, है ना। कंडीशन हमने ये लगाया तो इसका ये वाला कोड माना जाएगा। अगर आपने करली ब्रेसेस नहीं लगाया है तो सिर्फ और सिर्फ एक लाइन मानी जाएगी।
है ना। तो ये वाला कोड हर बार चलेगा क्योंकि इसके लिए तो कोई कंडीशन नहीं है, है ना। तो मैं ये बताना चाह रहा था कि अगर आपके पास एक ही स्टेटमेंट है तो आप करली ब्रेसेस ना भी लगाएं तो भी आपका काम हो जाएगा, नहीं तो आप लगा लीजिए इस तरह से, है ना। तो देखिए जो हम कंडीशन लिखते हैं तो उसके करली ब्रेसेस के अंदर जो कोड है वो एग्जीक्यूट होंगे कि नहीं होंगे कंडीशन पर डिपेंड करता है। लेकिन अगर हमने अपने प्रोग्राम में कुछ और चीज़ें लिखी हैं यहाँ पर इस तरह से, तो ये, ये किसी कंडीशन के अंदर नहीं है, तो ये हमेशा एग्जीक्यूट होगा। ओके, ठीक है। अब हम लोग if else वाला कोड कर लेते हैं। तो सिंपली मैं एक काम कर देता हूँ, मैं इसको हटा ही देता हूँ यहाँ से, और लेट्स से आ, मैं एक काम करता हूँ, मैं इस बार यूज़र से इनपुट करता हूँ, है ना। तो मैं एक काम कर लेता हूँ, मैं यहाँ लिखता हूँ pin, pin equal to let say one two, मैं थ्री कर देता हूँ, ओके। और मैं एक वेरिएबल बना लेता हूँ लेट से यूजर पिन नाम से। मैं क्या करूँगा, मैं यूजर को एक मैसेज दूंगा कि पिन को इंटर करो। तो मैं यहाँ पर मैसेज देने के लिए एक सिंपल सा प्रिंटफ लगा लेता हूँ, E N T E R, enter the pin, है ना। तो वो क्या करेगा, ओके, ये हमें डबल कोट्स में लिखना पड़ेगा, है ना, इंटर द पिन। तो वो क्या करेगा, यूजर पिन को इनपुट करेगा। तो हम लोग स्कैनफ का यूज करके उसको क्या करते हैं, इनपुट करा लेते हैं। और इसके लिए हमें एड्रेस चाहिए और मैं यहाँ पर यूजर पिन में इनपुट करा लूँगा, है ना। और फिर मैं चेक करता हूँ इफ जो यूजर का पिन है, इफ अगर यूजर का पिन बराबर है पिन से, वन टू थ्री से बराबर है, है ना। एटीएम मशीन में कुछ इसी तरह से कोडिंग की जाती होगी, आप समझिए। हमने जो यूजर से पिन लिया और हमने पिन पहले से स्टोर करके रखा है, अगर ये दोनों पिन बराबर हैं तो printf enter the amount to withdraw, तो यूजर को मैसेज दे दो कि अमाउंट इंटर करना है। नहीं तो मैं सिंपल लिख देता हूँ, इंटर करने के लिए नहीं बोलता हूँ, मैं लिख देता हूँ कि अमाउंट विथड्रा, नहीं तो सिंपली मैं यहाँ पर लिख देता हूँ सक्सेसफुल। इस तरह से मैंने लिख दिया सक्सेसफुल, ओके, कुछ भी इस तरह से, या तो मैं सक्सेस लिख देता हूँ, आपका अमाउंट सही मतलब कि पिन सही है, सक्सेस मतलब पिन सही है। इल्स मैं प्रिंटफ लगा देता हूँ, क्या, इनवैलिड पिन, इस तरह से, है ना। तो एटीएम मशीन में क्या होता होगा कि अगर आपका पिन इस तरह से ट्रू है तो बैलेंस को यहाँ पर इनपुट किया जाएगा और उसको विथड्रा किया जाएगा, और अगर गलत है तो इस तरह से इनवैलिड पिन का मैसेज आ जाएगा, है ना। मैं इसको मैसेज रन करता हूँ प्रोग्राम को।
देखिए कह रहा है इंटर द पिन। अब मैं यहाँ पर लेट से सेवन जीरो डबल सेवन में इंटर कर देता हूँ, जो कि हमारी पिन गलत है। एक्चुअल में पिन क्या है, वन टू थ्री। हमने यहाँ पर देखिए कह रहा है क्या, इनवैलिड पिन, है ना। एक बार मैं प्रोग्राम को और रन कर देता हूँ। इस बार मैं वन टू थ्री इंटर करूँगा, वन टू थ्री मैं इंटर करता हूँ, देखिए कह रहा है सक्सेस, है ना। तो इस तरह से आप if else का यूज कर सकते हो। अगर ये कंडीशन ट्रू नहीं है तो ये वाला कोड एग्जीक्यूट होगा, और ट्रू है तो ये वाला। मतलब अगर ये कंडीशन ट्रू है तो ये काम करो, नहीं तो ये काम कर दो, ऐसे है ये। ओके, इसके बाद आता है एक और सीख लेते हैं, if else ladder. If else ladder मतलब मल्टीपल कंडीशन को आप चेक कर सकते हो। जैसे आप क्या करो, एक यहाँ पर if else और लगा दो, यहाँ पर भी कंडीशन आप ऐसे लिखो, क्या लगाओगे, if else, और यहाँ पर एक और कंडीशन आप लिखो। अब मैं यहाँ पर कर देता हूँ, अगर जो यूजर की पिन है अगर वो ग्रेटर देन पिन से है तो मैं क्या करना चाहता हूँ, मैं यूजर को मैसेज दे दूंगा। क्या मैसेज दूंगा, printf backslash n you entered a greater pin try smaller, है ना। तो मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ कि मैं, अम, ये एरर क्यों दे रहा है यार, ये, ये if else नहीं होता, इल्स इफ होता है। क्या होता है, इफ के साथ में हमेशा कंडीशन लिखते हैं। ओके, तो ये होता है इल्स इफ, ऐसे। तो आप कई सारी कंडीशन को चेक कर सकते हो। पहले हमने चेक किया कि क्या पिन अगर बराबर है तो सक्सेस, अगर पिन बड़ी हो गई तो हम लिख देंगे you entered a greater pin try smaller. हम एक इल्स इफ और लगा देते हैं। क्या इसमें करेंगे, अगर जो यूजर की पिन है वो लेस देन पिन है, इसका मतलब यूजर ने एक स्मॉलर पिन को इंटर किया है, तो मैं यहाँ पर एक और मैसेज दे देता हूँ, you entered a smaller pin pin try bigger, इस तरह से। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि हम कई सारी कंडीशन को चेक कर पा रहे हैं। और कैसे होगा, अगर ये कंडीशन ट्रू है तो ये वाली लाइन चलेगी, उसके बाद ये सारा कुछ भी नहीं चलेगा, है ना। जिस भी कंडीशन के साथ में मैच होगा, अगर इसके साथ मैच हुआ तो ये वाला कोड चलेगा और कुछ भी नहीं चलेगा। अगर ये मैच हुआ तो सिर्फ ये वाला चलेगा और कुछ भी नहीं चलेगा। और अगर इन तीनों में से कोई भी कंडीशन ट्रू नहीं हुई तो इल्स वाला चलेगा, है ना। इल्स वाला खैर तो कभी चल ही नहीं पाएगा क्योंकि इस ढंग से हमने कंडीशन बना दिया है, है ना। तो अगर वो बराबर नहीं, ग्रेटर देन लेस देन होगी, बस इनवैलिड का कभी भी आएगा ही नहीं।
तो आप इस तरह से भी यूज कर सकते हो। मैं पिन हमारा फोर डिजिट का होता है, तो लेट से मैं वन टू थ्री फोर कर देता हूँ और लेट से मैं यहाँ पर इंटर करता हूँ वन टू थ्री फोर, तो सक्सेस मैसेज आना चाहिए। देखिए सक्सेस प्रिंट हो रहा है, है ना। इस बार मैं क्या करता हूँ, ग्रेटर प्रिंट कर, ग्रेटर इनपुट कर देता हूँ, टू थ्री फोर फाइव कर देता हूँ। तो कह रहा है यू इंटर्ड अ है ना, क्या कह रहा है, कह रहा है ट्राई स्मॉलर। तो कौन सा वाला चला, ये वाला चला। इस बार मैं छोटा इंटर कर देता हूँ, छोटी वैल्यू वन टू थ्री फोर था ना, तो मैं इसको वन वन टू टू कर देता हूँ, तो ये छोटा हो गया। तो कह रहा है इंटर्ड स्मॉलर ट्राई बिगर, है ना। तो इस तरह से हमारा काम होगा, है ना। और अगर मैं इसको कमेंट में कर दूं, कमेंट करने का मतलब कि ये एग्जीक्यूट नहीं होगा। तो अगर हमने छोटी इंटर कर दिया तो फिर हमारा ये वाला चलेगा, है ना। नहीं तो मैं एक काम कर लेता हूँ, मैं इसको यहाँ से कॉपी करके मैं इसको यहीं पर कर देता हूँ कि अगर मैं कोई पिन अगर बराबर इंटर करूँगा तो ये वाला चलेगा, बड़ी इंटर करूँगा तो ये वाला चलेगा, छोटी इंटर करूँगा तो ये वाला चलेगा, इल्स वाला। तो मैं छोटी इंटर करूँगा तो इन दोनों में से कोई भी कंडीशन ट्रू नहीं होगी, तो इल्स वाला चलेगा। तो इल्स वाला कब चलेगा, जब जो हम कंडीशन लिखते हैं उनमें से कोई भी कंडीशन अगर सेटिस्फाई नहीं होती तो। इस तरह से देखिए you entered a smaller try bigger, तो ये इल्स वाला चल रहा है, है ना। तो आई होप आपको समझ में आया होगा। कमेंट में करने के लिए मतलब क्या होता है कि आप डबल दो बार फॉरवर्ड स्लैश इस तरह से लगा दीजिए, जिसको जिसको कमेंट करना है आपको, है ना, तो वो कमेंट में हो जाएगा। ओके, तो कमेंट में होने का मतलब वो एग्जीक्यूट नहीं होगा, उसका कोई मतलब नहीं, वो ऐसा है कि जैसे हमारे प्रोग्राम में है ही नहीं है। तो यहाँ पर हमने देखा कि if else और if else ladder, इसे हम बोलते हैं if else ladder. कई सारी कंडीशन है ना, ये लैडर बन रहा है इस तरह से, else if else if else if, इस तरह से। तो ये भी आपको आई होप कि समझ में आ ही गया होगा किस तरह से हम यूज़ करते हैं। इनका यूज़ बहुत ही अच्छा होता है प्रोग्राम में, जब आप प्रोजेक्ट बनाएंगे। जब मैं प्रोजेक्ट आपको बनाऊंगा तो वहाँ पर मैं आपको दिखाऊंगा इन सारी चीज़ों का यूज करके। Okay, so thank you so much.